मलाइका अरोडा की फरहान अक्तर और सिवानी दांडेकर की शादी की पार्टी में जिसे पिछले महिने रितेस सितवानी ने होस्ट किया था सोसल मीडिया पर कुछ वारण हुआ जब वह अपनी BFF गैंग के साथ पार्टी में पहुंचे तो सब की निगाहें उन पर थी क्योंकि वो दीखने में बेहत खूबसूरत थी लेकिन अपने ट्रांसपेरंट कपडों की वज़ा से उन्हें काफी ट्रोल किया गया था इसको लेकर मलाइका ने कड़ा जवाब दिया मलाइका अरोडा ने पार्टी में सियर अमबाइडरी वाली ड्रेस पहनी थी मलाइका के मुताबित लोग जैनिफर लोपेज और रिहाना जैसे हॉलिवूड सूपर स्टार्स को पसंद करते हैं लेकिन उन्हें जजज करें कि क्या भारतिय स्लैप्स इस तरह से ड्रेस अप क को देखते हैं आप जली या ब्यांक को देखते हैं और आप कहते हैं वाह मैं भी उन्हें प्यार करता हूं अपने आगे मलाइका ने कहा कि उनका मानना है कि यह सभी महिलाएं हैं जो भूमिका को प्रेरीत करती हैं लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं वहीं काम करता हूं तो उस उसके प्रसंसक कहेंगे वह क्या कर रही है। क्या हमें पाखंडी होना नहीं चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि अगर यहां के लोग किसी और की पोसाख की प्रसंसा करते हैं तो लोग उनके प्रसंसा क्यों नहीं करते और उन्हें अंतराश्टिय अस्तर पर देखते हैं यह दोहरा मान दंड क्यों है मलाइका जहां ट्रोलर्स पर विश्वास नहीं करती हैं वहीं वह मानती है कि यह पहली बार है जब वह सोशल मिडिया पर इस तरह के अभध टिपडियों से प्रभावित हुई है परिसान होकर मलाइका अरोडा नी इस बार ट्रोल होने के बारे में कहा उन्होंने कहा कि अगर कोई दावा करता है कि वह ट्रोल होने से परिसान नहीं है तो वह जूट बोल रही है या चिपाने की कोशिश कर रही है